Hello guys, welcome back to this Become English Champion YouTube channel. और आज हम रीड करेंगे the Hindu newspaper और इम्प्रूव करेंगे अपनी english को। तो सीधा शुरू करते हैं वीडियो को। तो सबसे पहले हेडलाइन लिखा हुआ है इजराइल हिट्स, इजराइल ने हिट किया। अब ये जो इजराइल है इसको इजराइल भी बोल देते हैं, ठीक है, वो एक्सेंट का फ़र्क होता है, इजराइल और हम लोग बोलते हैं इजराइल, ठीक है। इजराइल ने हिट किया। अब ये हमारी हेडलाइन है इसलिए प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखी हुई है। हिट वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, इजराइल यहाँ पे सब्जेक्ट। किसको हिट किया इसने? ईरान्स, ईरान के मिलिट्री साइट्स को। साइट्स मतलब उनके ठिकाने यानी कि उनके स्थल, जो मिलिट्री यानी कि सैन्य स्थल जो हैं, ठिकाने जो हैं ईरान के, उसको हिट किया इजराइल ने। आगे लिखा है सेमीकोलन डालकर फोर सोल्जर्स किल्ड, चार सैनिक जो है वो मारे गए। तो ये थी हमारी हेडलाइन, इतनी मुश्किल नहीं थी, बस आपको यहाँ पे सीखना है एक तो अपोस्ट्रोफ एस का यूज़, जिसका मतलब है किसी का कुछ, जो कि हमने कवर किया था वीडियो नंबर सिक्स में अपोस्ट्रोफ एस के यूज़ में। उसके बाद हेडलाइन प्रेजेंट इंडेफिनिट में, इसलिए यहाँ पे यूज़ कर दिया एस का। और बाकी इतना मुश्किल कुछ है नहीं, एक ये वर्ड याद कर सकते हैं आप, साइट्स मतलब ठिकाने या स्थल। तो इसके बाद अब देखते हैं सब हेडिंग। यहाँ पे लिखा है मिशन टारगेटेड, तो मिशन ने टारगेट किया, जो मिशन है ये वर्ब की सेकंड फॉर्म टारगेट, तो इसने मिशन ने निशाना लगाया, मतलब इनका इजराइल वालों का मिशन था, क्या मिशन था? टारगेट करना, ठीक है। तो इन्होंने टारगेट किया किसको? मिसाइल फैक्ट्रीज को, मिसाइल बनने वाली जो फैक्ट्रीज हैं, एंड मिलिट्री फैसिलिटीज, और जो सैन्य सुविधाएं हैं उन पर, इन सेवरल रीजन्स, कई कई क्षेत्रों में, ठीक है। आगे लिखा है सेज इजराइल मिलिट्री, तो ये इजराइल की मिलिट्री ने कहा, तो यहाँ पे एस लगा हुआ है प्रेजेंट इंडेफिनिट, ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, बात पास्ट की है बट लिखी प्रेजेंट में जाती है। तो ये जो सब हेडिंग होती है कभी इसको प्रेजेंट इंडेफिनिट में लिखते हैं, कभी पास्ट इंडेफिनिट में। हम ये भी कह सकते हैं इजराइल मिलिट्री का कहना है, ठीक है, या फिर उन्होंने कहा। फिर लिखा हुआ है ईरान सेज, ईरान का कहना है या उन्होंने कहा, द रेड्स, रेड्स मतलब छापेमारी, जो छापेमारी है डैमेज्ड, तो इसने क्षतिग्रस्त किया, डैमेज किया रडार सिस्टम्स को।
एड्स, तो ये भी ऐड का मतलब ये भी कहा, it was prioritising a ceasefire. It मतलब यहाँ पे ईरान की बात हो रही है कि वो प्रायोरिटाइज कर रही है, यहाँ पे इज है, इज का हमने यहाँ पे लिखा हुआ है वॉज, बिकॉज इससे पहला जो सेंटेंस आता है वो पास्ट का होता है, इसीलिए हमने यहाँ पे क्या किया वॉज। वैसे तो यहाँ पे इज लिखना चाहिए था सब हेडिंग की वजह से, और नीचे जो पैराग्राफ होता है वहाँ पे वॉज लगाना चाहिए। चलो जो भी है, तो ये भी कहा कि वो प्रायोरिटाइज मतलब प्राथमिकता दे रहे थे सीज फायर को। सीज फायर मतलब होता है युद्ध विराम, मतलब युद्ध को रोकना, तो उसके, उसको प्राथमिक, प्राथमिकता देने की कोशिश कर रहे थे इन गाजा एंड लेबनान में, कि वहाँ पे ये युद्ध ना हो। क्लियर हुआ? तो मिशन ने टारगेट किया मिसाइल फैक्ट्रीज को और मिलिट्री फैसिलिटीज़ को कुछ रीजन्स में, क्षेत्रों में। ये कहना है इसराइल की मिलिट्री का। और ईरान का कहना है कि जो ये छापेमारी है तो इसने डैमेज किया रडार सिस्टम्स को, और ये भी कहा कि वे प्राथमिकता दे रहे थे युद्ध विराम को गाजा और लेबनान में। तो यहाँ पे वर्ड देखिए, एक है टारगेट करना मतलब निशाना लगाना, और फैक्ट्रीज तो जानती हैं कारखाने वगैरह, मिलिट्री फैसिलिटीज़ सैन्य सुविधाएँ, रीजन मतलब क्षेत्र, और रेड वगैरह मतलब छापेमारी करना, डैमेज वर्ब है मतलब क्षतिग्रस्त करना, रडार सिस्टम जो हेलीकॉप्टर्स वगैरह में उनकी लोकेशन के लिए यूज़ होता है, प्रायोरिटाइज मतलब प्राथमिकता देना, सीज फायर मतलब युद्ध विराम, युद्ध को रोकना। यहाँ तक क्लियर हो गया सारा। तो टेंस अगर देखें तो मिशन टारगेटेड ये सेकंड फॉर्म है, पास्ट इंडेफिनिट। इसके बाद सेज इजराइल मिलिट्री ये present indefinite, Iran says present indefinite, फिर जो रेड्स हैं डैमेज्ड ये पास्ट इंडेफिनिट, मतलब ये टोटली मिक्स ही कर रखा है इन्होंने, जो कि होना नहीं चाहिए। चलो जो भी है आगे देखते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया सब कुछ। अब है मेन पैराग्राफ। एंड आप में से जो भी ऐसा स्टूडेंट है जिसको english नहीं आती, वो अगर न्यूज़पेपर पढ़ रहा है तो रूल्स उनको समझ में नहीं आएंगे, तो बेटर कि आप लोग सबसे पहले english को सीख लें, उसी के बाद न्यूज़पेपर पढ़े तो बहुत बेनिफिट मिलेगा, अदरवाइज, अ, नहीं मिलेगा। और अगर आपको english सीखना है, मेरा कोर्स ज्वाइन करना है, तो इसके लिए become English champion app download कर सकते हैं। डिटेल आपके सामने लिखी हुई है, कंप्लीट कोर्स है, सारे रूल्स वोकेबलरी के साथ, ठीक है, बहुत कुछ है, ज़रूर इसको ज्वाइन कीजिएगा अगर आपको english सीखना है तो।
तो अब आज ये इमेज के नीचे यहाँ लिखा है इन दिस फोटो, इस तस्वीर में प्रोवाइडेड जो उपलब्ध कराई गई है by the Israeli army, Israeli army के द्वारा। इजरायली कह रहे हैं इस फोटो में जो उपलब्ध कराई गई है इजरायली आर्मी के द्वारा, तो इसमें इजरायली एयरफोर्स प्लेन्स, जो इजराइल के एयरफोर्स के जो प्लेन्स हैं, डिपार्ट, तो वो रवाना हुए फ्रॉम एन अननोन लोकेशन, एक अननोन लोकेशन से, अननोन मतलब जिसका पता ना हो। और क्यों रवाना हुए? टू अटैक, अटैक करने के लिए ईरान को ऑन सैटरडे को। तो यहाँ पे डिपार्ट लिखा हुआ है, डिपार्ट मतलब रवाना होना। और इमेज के नीचे भी हम लोग इसको प्रेजेंट में ही लिखते हैं, कई बार आपको पास्ट में भी मिलेगा बट मैक्सिमम प्रेजेंट में मिलेगा, इसलिए डिपार्ट यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगी है और ये है सब्जेक्ट। तो क्लियर हुआ है सारा। यहाँ पे एक चीज़ और दिखा देता हूँ आपको, इन दिस फोटो, इस फोटो में, फिर मैं यहाँ पे एक फोटो के बारे में एडिशनल इंफॉर्मेशन बता रहा हूँ कि कौन सी फोटो, फिर मैं लिखता हूँ विच वॉज प्रोवाइडेड, जो उपलब्ध कराई गई बाय द इजरायली आर्मी। तो शॉर्ट में क्या करते हैं, विच वॉज को उड़ा देते हैं, सीधा लिखते हैं कौन सी फोटो प्रोवाइडेड, जो उपलब्ध कराई गई। ये चीज़ मैंने आपको बहुत बार बताई है, सीखना आपका काम। तो डिपार्ट इज रवाना होना, अननोन मतलब अज्ञात, जिसका ज्ञात ना हो, जिसका ज्ञान ना हो, जिसका पता ना हो। तो अब पढ़ते हैं मेन न्यूज़ को। तेहरान, एजेंस फ्रांस प्रेस, यहाँ पे लिखा है इजराइल बॉम्ब्ड, इजराइल ने बमबारी की किस पर? मिलिट्री टारगेट्स पर, मतलब जो सैन्य स्थल हैं उन पर। यहाँ पे टारगेट एक नाउन का काम कर रहा है जिसका मतलब है जगह या ठिकाने या स्थल या साइट्स। तो इजराइल ने बमबारी करी मिलिट्री के टारगेट्स पर ईरान में ऑन सैटरडे को। फिर कोमा डाल दिया, फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी लगा दिया, तो ये बताता है इसके रिजल्ट को, इससे रिजल्ट क्या हुआ। किलिंग, जिसमें म, आ, मतलब किल हो गए, मर गए एटलीस्ट फोर सोल्जर्स, जिसमें चार सैनिक मारे गए। फिर से कोमा डाल के वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी बता रहे हैं, एक और रिजल्ट बता रहे हैं कि और क्या रिजल्ट हुआ। फुलफिलिंग, फुलफिल क्या होता है? किसी चीज को, जैसे कोई इच्छा होती है उसको पूरा करना, उसको मतलब फुलफिल करना। तो, अ, फिर क्या हुआ, fulfil, fulfilling a vow to avenge a missile barrage. तो ये जो उनकी, अ, शपथ थी, वो क्या होता है, शपथ।
और शपथ कौन सी थी? टू अवेंज। अवेंज मतलब होता है बदला लेना, ठीक है। और मिसाइल बैरेज का मतलब होता है जैसे बहुत सारी मिसाइलों से जो अटैक होता है तो उसको बोलते हैं मिसाइल बैरेज। तो उसका जो बदला था, तो उसकी जो शपथ थी वो पूरी हुई, ठीक है, fulfilling a vow to avenge a missile barrage. अब यहाँ पे सीखने वाली एक चीज़ है अवेंज। एक होता है अवेंज, एक होता है रिवेंज। किसी को फ़र्क पता है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा, मैंने पहले भी बताया, दो तीन बार ज़रूर बताया है अवेंज और रिवेंज में क्या मतलब है, ठीक है। तो आगे देखते हैं। तो इसराइल ने बमबारी करी मिलिट्री के ठिकानों पर ईरान में सैटरडे को, जिसमें कम से कम चार सैनिक मारे गए और जो उनकी शपथ थी प्रतिशोध लेने की मिसाइल बैरेज की, मतलब मिसाइल का जो अटैक था उसकी, तो वो उनकी इच्छा भी पूरी हुई। एंड और स्ट्रिंग फियर्स, स्टर फियर का मतलब क्या होता है? एक तरह से डर का माहौल पैदा करना। तो स्टरिंग फियर्स, अब देखिए एंड लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म आईएनजी, मतलब ये भी रिजल्ट हुआ उसका, मतलब जो भय वगैरह है वो पैदा हुआ। फियर किसका? Of a full scale regional war, मतलब बड़े पैमाने पर फुल स्केल का जो क्षेत्रीय युद्ध है, रीजनल वॉर है इन वेस्ट एशिया, तो इसमें इसका डर भी पैदा हुआ, ठीक है। तो वर्ड याद करें, एक तो आ गया स्टरिंग फियर, डर पैदा करना, फुलफिल मतलब पूरा करना, वाउ मतलब शपथ, और मिसाइल बैरेज मतलब होता है मिसाइल्स के द्वारा अटैक, बॉम्ब्ड मतलब बमबारी करना, और एट लीस्ट इज कम से कम। तो ये हो गए हमारे सारे के सारे वर्ड्स। तो first paragraph is completed. Now next, आगे लिखा है इजराइल वार्न्ड, इजराइल ने चेतावनी दी, पास्ट इंडेफिनिट टेंस। क्या चेतावनी दी? Iran would pay a heavy price, कि ईरान पे करेगा एक भारी कीमत, मतलब सीधा सा है ईरान को भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। अगर यहाँ वुड की जगह वुड हैव टू लिखते तो ज़्यादा बेटर रहता, ठीक है। विल हैव टू, जैसे Iran will have to pay a heavy price, Iran को भारी कीमत चुकानी पड़ेगी, मजबूरी फ्यूचर की, विल हैव टू। लेकिन यहाँ पे विल हैव टू का कर देना चाहिए था वुड हैव टू, क्यों? क्योंकि उससे पहला सेंटेंस पास्ट में है। और विल हैव टू की जगह याद रखिएगा मस्ट का भी यूज़ किया जाता है, और अगर उसकी जगह हम पास्ट में वुड लगा सकते हैं।
ठीक है, वुड के 22-23 यूजेस हैं, मैंने आपको सिखाए हुए हैं। वीडियो नंबर मुझे याद नहीं है, 196 होगा शायद, और अलग-अलग टॉपिक्स भी हैं, वो देख लीजिएगा। ठीक है, तो क्या इसराइल ने चेतावनी दी कि ईरान को भारी कीमत चुकानी पड़ेगी इफ़, अगर इट रिस्पॉन्डेड, अगर उसने जवाब दिया। ठीक है, किस चीज़ का उसने प्रतिक्रिया दिखाई, टू द स्ट्राइक्स, इन हमलों की। मतलब इरा-, इसराइल ने अटैक कर दिया और अब इसराइल कह रहा है कि अगर ईरान ने पलट कर वार किया, रिस्पॉन्ड किया इन हमलों का, तो फिर उनको भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। एंड और द यूएस एंड ब्रिटेन, जो यूएस और ब्रिटेन है, बोथ दोनों डिमांडेड, इन दोनों ने मांग करी तेहरान, तेहरान से किस चीज़ की, नॉट एस्केलेट, कि मतलब और ज़्यादा न बढ़ाए। एस्केलेट होता है स्पीड अप करना, बढ़ा देना किसी चीज़ को। तो तेहरान से डिमांड करी नॉट एस्केलेट, कि बढ़ाए ना द कन्फ्लिक्ट, इस विवाद को, इस संघर्ष को, फर्दर और आगे। क्लियर हो गया यहाँ तक? एक एक वर्ड मैं आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो एटलीस्ट एक कमेंट तो बनता ही है आपकी तरफ से। और पिछली वीडियो में मैंने आपको एक वोकेबलरी का वीडियो दिया था 10 वर्ड्स, तो जरूर देख लीजिएगा उसको भी। यहाँ पे वर्ड याद करें, एक है पे अ हैवी प्राइस, भारी कीमत चुकाना, वॉर्न चेतावनी देना, रिस्पॉन्ड प्रतिक्रिया दिखाना, डिमांड इज मांग करना, एस्केलेट इज स्पीड अप करना, बढ़ाना, तेज करना, कॉन्फ्लिक्ट इज विवाद, फर्दर मतलब और आगे। और एक वर्ड था ये स्ट्राइक्स मतलब हमले। नेक्स्ट है द इस्लामिक रिपब्लिक इंसिस्टेड। इंसिस्ट से याद आ रहा होगा आपको, मेरा एक लेसन इंसिस्ट का चैप्टर था पूरा, 3 केसेस कराए थे। तो इंसिस्ट मतलब जिद करना, बार बार कहना, फोर्सफुली बोलना या एम्फेसाइज करना, जोर देना। तो इस्लामिक रिपब्लिक जो है इंसिस्टेड, इन्होंने मतलब जोर देकर कहा बार बार, इट हैड द राइट, यहाँ पे हैड लगा है, मैं यहाँ पे हैज कर देता हूँ। उन्होंने तो ये कहा होगा ना, अ, अ, वी हैव द राइट, हमारे पास राइट है। तो ये जो हैव है, हैव या हैज जो भी, इसको हमने कर दिया हैड, क्योंकि इससे पहले जो सेंटेंस है वो पास्ट में है, ये नरेशन का रूल। तो इस्लामिक रिपब्लिक ने जोर दिया कि उसके पास अधिकार है, मतलब राइट है, अधिकार है, एंड द ड्यूटी, तो उनकी, उनका कर्तव्य भी है, उनका अधिकार भी है, टू डिफेंड इटसेल्फ, खुद की रक्षा करने का, डिफेंड करने का। यूएस ब्रिटेन कह रहे हैं कि आप हमला ना करें, लेकिन वो कह रहे हैं हमारे पास अधिकार है, कर्तव्य भी हमारा खुद को डिफेंड करने का। वाइल जबकि इट्स लेबनीज एलाई, ठीक है, इसको एलाई बोलेंगे, जैसे अलायंस होता है, ठीक है, गठबंधन, अलायंस, ऐसे अलाई। अलाई कौन होता है? सहयोगी, साथी। कह रहे हैं जबकि जो इसके लेबनीज साथी हैं, कौन साथी? हिजबुल्ला। सैड, तो इसने कहा इट हैड टारगेटेड, कि उसने निशाना बनाया है, यहाँ पे हैड लगा दिया, उन्होंने कहा होगा वी हैव टारगेटेड, बट ये पास्ट में आ गया तो प्रेजेंट में हैज हैव बदल गया हैड में, क्योंकि उससे पहला सेंटेंस पास्ट में है, इनडायरेक्ट नरेशन। तो इट हैड टारगेटेड, उसने निशाना बनाया है अ सदर्न इजरायली एयरबेस को, जो साउथ सदर्न इजराइल का एयरबेस है उसको, and a northern intelligence base, और जो ये जो इंटेलिजेंस बेस है मतलब खुफिया बेस जो है उनका, तो उसको निशाना बनाया है। तो ये किसने बोला? हजबुल्ला, हिजबुल्ला ने, जो कि क्या है? अलाय है, ठीक है। अलाय क्या हो गया? साथी, ठीक है, अलाय। ये वर्ड मैं हाईलाइट करता हूँ, ये आप याद कर लेंगे। और ऊपर वर्ड था इंसिस्ट मतलब जिद करना, जोर देना, डिफेंड मतलब रक्षा करना खुद की, इटसेल्फ मतलब खुद की, और टारगेट इज निशाना बनाना, इंटेलिजेंस बेस यानी कि जो भी खुफिया बेस है उनका। नाउ नेक्स्ट, कंफर्मिंग मतलब पुष्टि करते हुए, कंफर्म करते हुए, द स्ट्राइक्स मतलब हमलो, हमलों को, मतलब हम, हमला तो हुआ है तो इस चीज़ की वो पुष्टि कर रहे हैं, तो पुष्टि करते हुए हमलों की, आफ्टर बाद में, किस चीज़ के बाद कंफर्म करते हुए, एक्सप्लोजन्स मतलब धमाके, एंड एंटी एयरक्राफ्ट फायर, और जो एंटी एयरक्राफ्ट फायर है और जो एक्सप्लोजन्स है धमाके हैं, तो ये जो दोनों चीज़ें हैं, एक तो एक्सप्लोजन मतलब धमाका और एंटी एयरक्राफ्ट फायर, ठीक है, विमान भेदी बमबारी बोलते हैं इसको। तो echoed around Tehran, echo is गूंज, तो कह रहे हैं जो ये धमाके और जो ये एंटी एयरक्राफ्ट फायर जो है, तो ये जब आ, इसकी गूंज जो हुई तेहरान के अराउंड, तो इसके बाद पुष्टि करते हुए, ठीक है, द इजरायली मिलिट्री सैड, इजराइल की मिलिट्री ने कहा, क्या बोला, इट हैड हिट, कि उसने हिट कर दिया है। अब यहाँ पर भी हैड लगा हुआ है तो यहाँ पे प्रेजेंट में हैज हैव होगा, नरेशन है तो हैड हो गया, तो इट हैड हिट मतलब उन्होंने हिट कर दिया है ईरानियन मिसाइल फैक्ट्रीज को, एंड मिलिट्री फैसिलिटीज़ को। एक तो ईरानियन जो मिसाइल फैक्ट्रीज़ हैं उनको हिट कर दिया है इसराइल ने, और मिलिट्री फैसिलिटीज़ मतलब सैन्य सुविधाओं को इन सेवरल रीजन्स में, मतलब कई क्षेत्रों में। क्लियर हो गया। यहाँ पे वर्ड याद करें अच्छे हैं। कंफर्म इज पुष्टि करना, स्ट्राइक्स इज हमले, एक्सप्लोजन्स मतलब धमाके, एंटी एयरक्राफ्ट फायर, एंटी तो जानते होंगे मतलब जो उसके उसको काटती है, ठीक है, तो एयरक्राफ्ट फायर हवाई जहाज के हमले जो हैं, और एंटी मतलब उसके विपरीत, उसके उल्टे जो उसको रोकती हैं, और एको इज गूंज। बाकी इसमें ऐसा कुछ मुश्किल नहीं है। अभी देखते हैं आगे। द रिटेलिएटरी स्ट्राइक, एक वर्ड आया था रिटेलिएट। रिटेलिएट का मतलब हो जाता है जवाब देना, ठीक है, हाजिर जवाबी जिसको बोलते हैं, मतलब किसी ने पलट कर जवाब, मतलब एक ने जो कुछ एक्शन दिखाया उसका हम पलट कर जवाब दे रहे हैं, उसको बोलते हैं रिटेलिएट करना। तो जो ये रिटेलिएटरी स्ट्राइक है मतलब जवाबी हमला, हैज़ बीन कंप्लीटेड, तो जो जवाबी हमला है वो पूरा हो चुका है। यहाँ लगा हुआ है हैज़ बीन, फिर लगे वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो ये जो है रिटेलिएटरी स्ट्राइक ये काम कर रहा है ऑब्जेक्ट का, कंप्लीटेड है वर्ब की थर्ड फॉर्म, तो यह है present perfect tense passive voice. तो जवाबी हमला पूरा हो चुका है एंड और द मिशन वॉज फुलफिल्ड, और जो मिशन है वो पूरा हुआ। वाइल जबकि इजरायली एयरक्राफ्ट रिटर्न्ड सेफली, और जबकि जो इजरायली एयरक्राफ्ट है वो सुरक्षित लौट आए। अ मिलिट्री स्पोक्समैन एडेड, एक जो मिलिट्री का प्रवक्ता है, स्पोक्स स्पोक्समैन है या स्पोक्स पर्सन, एडेड उसने ये ऐड किया, मतलब ये भी कहा। क्लियर हुआ यहाँ तक सारा? वर्ड अच्छे हैं, याद कर सकते हैं। रिटेलिएटरी स्ट्राइक मतलब जवाबी हमला, फुलफिल इज पूरा करना, और स्पोक्समैन इज प्रवक्ता। बाकी सिंपल है। Now next paragraph, Iran's military said, Iran की, यहाँ पे अपोस्ट्रोफ एस लगा है, इसका मतलब होता है का की के, ईरान की मिलिट्री, ईरान की सेना। तो उसने कहा ऑन सैटरडे, सैटरडे को, दैट की ओनली रडार सिस्टम्स, जो केवल रडार सिस्टम्स है, वर डैमेज्ड, केवल वही क्षतिग्रस्त हुए, in pre dawn Israeli strikes, जो प्री डॉन में इजरायली हमले हुए उसमें। अब ये डॉन क्या होता है, हमने पढ़ा होगा, जैसे सूर्य निकलता है और सूर्य छिपता है, जब सूर्य निकलता है उसको बोल देते हैं डॉन, जब सूर्य छिपता है उसको बोल देते हैं डस्क, डॉन टू डस्क। और यहाँ पे लिखा है प्री डॉन, मतलब सूरज निकलने से पहले जो लालिमा छा जाती है उसको बोलते हैं डॉन, और प्री मतलब उससे थोड़ा सा पहले।
तो इन्होंने क्या बोला कि सिर्फ जो रडार सिस्टम्स है वही क्षतिग्रस्त हुए हैं भोर से पहले इजरायली एयर जो हमले हुए, स्ट्राइक्स हुए, उसमें किस पर हुए? ऑन तेहरान पर एंड अदर प्रोविंसेस पर और दूसरी प्रांतों पर। अगर आपको याद है तो ये प्रोविंस वर्ड जो कल मैंने वीडियो डाला था वोकैबुलरी का, उसमें भी आया था। एंड और सैड, और कहा इट वॉज प्रायोरिटाइजिंग, तो वो प्राथमिकता दे रहे हैं, यहाँ पे वॉज लगा है, उन्होंने इज लगाया होगा और ये इससे पहले पास्ट लगा हुआ है इसलिए कर दिया वॉज, इनडायरेक्ट नरेशन। तो वो प्रायोरिटाइज कर रहे हैं, प्राथमिकता दे रहे हैं सीज फायर को, मतलब युद्ध विराम को, इन गाजा एंड लेबनान में। क्लियर हो गया सारा। अब यहाँ पे वर्ड याद करें, सबसे पहला है डैमेज, क्षतिग्रस्त करना, प्री डॉन मतलब भोर से पहले, प्रोविंसेस मतलब प्रांतें, प्रायोरिटाइज प्राथमिकता देना, सीज फायर युद्ध विराम। इसके बाद आगे यहाँ पे लगा है डबल इन्वर्टेड कॉमास, ठीक है, यहाँ लिखा है द स्टेटमेंट सैड, यानी कि जो बयान है, स्टेटमेंट है, तो उसमें उसने कहा, अब बयान तो बोलेगा नहीं, तो बयान, बयान में लिखा था, क्या लिखा था? A large number of missiles, कह रहे हैं बहुत सारी जो मिसाइल्स हैं वर इंटरसेप्टेड, उनको रोका गया। मिसाइल्स को रोकना क्या हो गया? इंटरसेप्ट, नया वर्ड है, याद कर सकते हो। एंड और एनिमी एयरक्राफ्ट वर, और जो दुश्मन के जहाज हैं वर प्रिवेंटेड, तो उनको भी रोका गया। प्रिवेंट का मतलब भी होता है रोकथाम करना, तो उनको भी रोका गया from entering the country's air space, जो देश का एयर स्पेस है मतलब हवाई क्षेत्र है, उसमें प्रवेश करने से रोका गया। तो ये, अ, बयान में लिखा था। अब यहाँ पे याद करें, सबसे पहले प्रिवेंट मतलब रोकथाम करना, प्रिवेंट के साथ लगता है फ्रॉम। दूसरा है इंटरसेप्ट, इसका मतलब ये होता है रोकना। और एयर स्पेस ये तो बताने की जरूरत नहीं है, हवाई क्षेत्र। और इसमें रूल कौन सा यूज हुआ? A large number of, uh, missiles जो है ये है ऑब्जेक्ट, फिर लगा है वर, फिर इंटरसेप्टेड लगी है वर्ब की third form, again past indefinite passive voice. इसके बाद, uh, लास्ट पैराग्राफ यहाँ पे लगा है double inverted comma, it added मतलब उस स्टेटमेंट में ये भी था, क्या था? वाइल रिजर्विंग, तो रिजर्व मतलब होता है सुरक्षित रखना, तो वाइल रिजर्विंग मतलब सुरक्षित रखते हुए, इट्स लीगल मतलब अपने कानूनी, एंड लेजिट, लेजिटिमेट राइट, और जो उनके, वैध अधिकार हैं, ठीक है। तो अपने कानूनी और वैध अधिकार को सुरक्षित रखते हुए, कौन से अधिकार? टू रिस्पॉन्ड मतलब जवाब देने के, किस पर? एट द अप्रोप्रिएट मोमेंट मतलब उचित समय पर। तो उचित समय पर जवाब देने के जो उनके कानूनी और वैध अधिकार हैं तो उनको सुरक्षित रखते हुए ईरान इज प्रायोरिटाइजिंग, ईरान प्राथमिकता दे रहा है किसको? द इस्टेब्लिशमेंट, इस्टेब्लिशमेंट मतलब होता है स्थापना, किसकी स्थापना को? Of a lasting cease fire, जो लास्टिंग मतलब जिसको बोलते हैं स्थायी, ठीक है, परमानेंट, और सीज फायर इज युद्ध विराम। तो जो स्थायी युद्ध विराम है उसकी स्थापना को ईरान प्रायोरिटाइज कर रहा है इन गाजा एंड लेबनान में। तो ये इट एडिड, इस बयान में ये भी लिखा था। क्लियर हुआ? तो हिंदी थोड़ी सी हो सकता है आपके लिए कॉम्प्लिकेटेड हो, बट प्रैक्टिस करते करते आ जाती है, आपको बस लगे रहना है, ठीक है। तो यहाँ पर वर्ड याद कर सकते हैं और इसकी पूरी हिंदी दोबारा बता देता हूँ। कह रहे हैं कि उचित समय पर जवाब देने के अपने कानूनी और वैध अधिकार जो हैं उनको सुरक्षित रखते हुए ईरान प्राथमिकता दे रहा है स्थायी युद्ध विराम की स्थापना को गाजा और लेबनान में। तो पहला वर्ड याद करें रिजर्व यानी कि सुरक्षित रखना, लेजिटिमेट यानी कि वैध यानी कि ये भी लीगली होता है, लीगल इज अगर एग्जैक्ट हिंदी चाहिए तो कानूनी या वैध, अप्रोप्रिएट इज उचित, रिस्पॉन्ड इज जवाब या प्रतिक्रिया, मोमेंट इज समय, प्रायोरिटाइज प्राथमिकता देना, इस्टेब्लिशमेंट स्थापना, लास्टिंग यानी कि जो अंत तक बना रहे यानी कि स्थायी, सीज फायर युद्ध विराम। और इसके ऊपर भी देख लेते हैं थोड़ा सा, नितान याहू एम्ड, तो नितान याहू जो है उनका उद्देश्य था, एम के साथ एट लगता है, तो उनका उद्देश्य था सेंडिंग भेजना अ क्लियर मैसेज एक स्पष्ट संदेश टू ईरान, ईरान को। The main purpose of the attack, जो अटैक का मेन पर्पस है, अपीयर्ड वो प्रतीत हुआ, अपीयर ये हमारा एक लेसन है अपीयर, ठीक है, अपीयर टू जैसे हमने किया था said to, said to be, said to be plus I N G, said to have, said to have been, said to be plus third form, वो जो नाइन टेन रूल्स थे वही यहाँ पे आ रहा है। Appeared to be plus verb की first form plus I N G, कई लोगों को समझ ही नहीं आता ये क्यों लगा है, ठीक है, यहाँ पे तो एक्सप्लेन नहीं करूंगा, वीडियो देख लेना, एक सौ सताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस। तो पढ़ते हैं कि जो मेन पर्पस है अटैक का, अपीयर्ड मतलब प्रतीत हुआ, वो क्या था, टू बी सेंडिंग भेजना, अ क्लियर मैसेज एक स्पष्ट मैसेज टू तेहरान को, दैट की Israel can reach anywhere in Iran, की इजराइल कहीं भी पहुंच सकता है ईरान में।
बट लेकिन एट द सेम टाइम, उसी मतलब उसी सेम समय, समय पर हिज डिसीजन, उसका जो फैसला है, टू गो जाने का, फॉर अ लिमिटेड अटैक, मतलब, अ, लिमिट में जो अटैक है वो करने का, शोज वो दिखाता है साइंस ऑफ कॉशन, मतलब जो चेतावनी के चिन्ह है उनको दिखाता है, विच जो, जिसे द ईरानियंस माइट सी, तो ईरानियंस उसको ले सकते हैं एज अ रिजल्ट, एक रिजल्ट के रूप में ऑफ देयर हाइब्रिड, uh, डिटरेंस। अब ये जो लास्ट वर्ड आया ना, ये आप देखिए, मैं हाईलाइट कर, हाईलाइट कर देता हूँ, ठीक है। आप मुझे बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में लास्ट ही वर्ड है कि इसका मतलब क्या होगा, ठीक है। बाकी मैंने सारा एक्सप्लेन आपको कर दिया है। तो यहाँ पे यूज़ हुआ माइट का, फिर यहाँ पे सी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये बताती है संभावना को, विच यहाँ पर है रिलेटिव प्रोनाउन, कॉशन, कॉशन इज चेतावनी। तो यहाँ पे एक आया appeared to be plus I N G, ये कॉन्सेप्ट हमारा है। और बाकी विच रिलेटिव प्रोनाउन हो गया, माइट का यूज़ हो गया, और बाकी कुछ नहीं है इसमें। बस आप मेरे को डिटरेंस का मतलब बता दीजिएगा कमेंट सेक्शन में, ठीक है। और अब आप चाहें तो become English champion app download कर सकते हैं अगर आपको english सीखना है तो। और बुक बाय करनी है उसका लिंक भी है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। टेलीग्राम ग्रुप या व्हाट्सएप चैनल पर जुड़ना चाहते हैं तो इनके लिंक भी है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप जरूर चेक कर लें। सो अभी दीजिए इजाज़त, थैंक यू सो मच।